हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं हूं बलराम। आप लोग देख रहे हो मेरा YouTube channel Balram mechanic rider. आज मेरे पास एक बाइक आई है Yamaha F Z S version three model, जो कि वर्जन थ्री पॉइंट ज़ीरो आप लोग देख सकते हैं, बी एस सिक्स मॉडल है ये, एफ आई वाला बाइक है। तो इस बाइक का एक प्रॉब्लम आई है जो कि डिस्क पैड का, आप लोग देख सकते हैं उसका डिस्क पैड पूरी तरह से ख़राब हो चुकी है। उसका जो डिस्क पैड का लाइनर रहता है वो पूरी तरह ख़त्म हो रखी है। तो आप लोग को मैं दिखाने वाला हूँ इस वीडियो के अंदर किस तरह से आप disc pad change कर सकते हो आपका बाइक में। देखिए वीडियो को एंड तक दोस्तों, स्किप करो तो आप लोग को पता नहीं चलेगा इस वीडियो में। तो मैं फुल डिटेल में आप लोग को बताने वाला हूँ। ये जो मैं खोल रहा हूँ फाइव एम एम का एल की पाना है, स्पैनर से उसको मैं रिमूव कर रहा हूँ। उसमें दोनों बोल्ट लगा रहता है, आप लोग देख सकते हैं पूरी तरह से बाहर आ चुका है पिस्टन, और जो ऑयल लेवल है वो भी लो हो चुका है, वो भी मैं आप लोग को दिखाने वाला हूँ। तो इसका हल्का सा उसको बाहर की तरफ मैं रिमूव करूँगा, आप लोग देख सकते हैं दोस्तों। जो एल की स्पैनर लग, वो लगा हुआ है, जो बोल्ट लगा हुआ है, तो उसको मैं बाहर निकाल रहा हूँ। अभी स्पैनर से पहले लूज कर लिया हूँ, उसके बाद नो पैनर नो प्लस की मदद से इसको बाहर की तरफ मैं रिमूव कर रहा हूँ। हल्का सा रिमूव करेंगे, देखिए। और पैड लगा हुआ है, पैड को अभी तक मैं बाहर नहीं निकाला हूँ दोस्तों, आप लोग देख सकते हैं। उसके बाद इसका जो ऑयल का डब्बा जो रहता है उसको मैं रिमूव कर लिया हूँ फ़िलहाल। और उसके बाद स्क्रू ड्राइवर की मदद से इसको मैं खोलूँगा, स्टार की मदद से। आप लोग देख सकते हैं मैं इसको रिमूव कर रहा हूँ, उसका ढक्कन को, जो कैप है, कैप को मैं बाहर की तरफ पुट आउट कर रहा हूँ, निकाल रहा हूँ, आप लोग देख सकते हैं। तो इसके अंदर अभी ब्रेक ऑयल भी कम है। जितना जितना आपका ब्रेक ऑयल कम हो रहा है तो उसका डिस्क का पैड ख़त्म होने वाला है। अब जब भी आपका ब्रेक ऑयल ख़त्म हो रहा है तो कहीं लीकेज होने से भी ख़त्म हो जाता है। लीकेज नहीं है आपका बाइक और ऑयल कम हो रहा है, लेवल कम हो रहा है, तो आपका disc brake भी, disc brake का जो पैड है वो भी ख़त्म होने वाला है, जब भी आप ध्यान दिए। तो इसमें नया वाला मुझे ऑयल पकाना नहीं पड़ेगा। देखिए आप लोग देख सकते हैं उसमें लोअर में है अभी। तो क्यों ऐसा हुआ है, जितना पिस्टन अंदर की तरफ जाएगा उतना ऑयल भी नीचे चला जाएगा। तो मैं अभी रिमूव कर रहा हूँ पिन को, आप लोग देख सकते हैं जो पिन लगाया था एल वाला जो बोल रहा है, पिन भी बोलता हूँ इसको मैं, देखिए ये। तो अभी इसको मैं बाहर की तरफ निकाल लिया हूँ, आप लोग देख सकते हैं, खोल लिया है। जब भी ये प्रोसेस से आपको करना है, और आपके पास थ्रोटल बॉडी क्लीनर है तो आप क्लीन भी कर सकते हो उसको, नहीं तो डब्ल्यू डी फोर्टी रहने से भी चलेगा। इस तरह से स्प्रे कर देना है जो पिस्टन पिन के ऊपर, और डिस्क पैड लगा रहना है। आप लोग देख सकते हो मैं इसको क्लीन कर दिया हूँ अभी, ताकि पिस्टन जो है अंदर की तरफ मूव करे। देखिए एक पेचकस की मदद से फ्लैट पेचकस लाना है, और मैं जैसे कर रहा हूँ उसको अंदर की तरफ प्रेस करना है। देखिए मैं जैसे प्रेस करना हूँ, पैड को अभी तक नहीं खोला है डिस्क पैड को। देखिए मैं पेचकस से इसको प्रेस कर रहा हूँ। अब ऑयल जो ब्रेक ऑयल की डब्बा जो रहती है वो ऊपर का आप नहीं खोलोगे ढक्कन और ऐसे प्रेस करोगे तो नहीं काम करेगा। जब भी कर रहे हो तो पहले उसको ढक्कन को निकालना है। मैं निकाल लिया हूँ, आप लोग देख सकते हैं पहले निकाल दिया था। अभी अंदर आ चुका है, अंदर देखिए जा चुका है, ये चला गया अंदर पिस्टन।
तो ये इस प्रोसेस से आप कर सकते हो, उसको खोलना नहीं पड़ेगा, चक्का को निकालना नहीं पड़ेगा दोस्तों। देखिए पैड भी बाहर आ चुका है और ये पूरी तरह से घिस चुका है। मैं आप लोग को दिखाऊंगा, देखिए पूरा पूरी तरह से मेटल से टच हो रहा था, दोनों मेटल से, इसलिए इसका साउंड आ रहा था घर घर करके, तो मैं इसलिए बाहर निकाल लिया हूँ, आप लोग देख सकते हैं। और एक पेड़ है, दो पेड़ लगा रहता है, इसका प्राइस भी कम है, मैं आप लोग को दिखाने वाला हूँ। देखिए बाहर आ चुका है दोस्तों। इसका लाइनर थोड़ा बहुत था और, और एक का नहीं था, इसलिए साउंड आ रहा था इसका। तो जो पिन है, सॉरी जो पिस्टन है अंदर का, उसको मैं थोड़ा सा फिर भी अंदर की तरफ कोशिश कर रहा हूँ पुश करने के लिए, अंदर जा चुका है। और देखिए जो अंदर चला गया इसलिए उसका ऑयल लेवल आ गया ऊपर, आप लोग देख सकते हैं अभी ऊपर आ गया है, ऊपर आ चुका है। पहले लोअर में था, ऊपर में आ गया। थोड़ा सा उसको डालना पड़ेगा, ज़रा सा हम लोग डालेंगे, हल्का सा उसका लेवल में रखेंगे। आप लोग देख सकते हैं पहले इतना था, अभी उतना आ चुका है। और उसका प्राइस ये है, आप लोग देख सकते हैं एफ जेड टू फिफ्टी में भी ये लगेगा, ये रियर वाला है, तो उसके प्राइस भी कम है, आप लोग देख सकते हैं दोस्तों। और ओरिजिनल वाला आप जेन्युइन वाला लगा रहे हो तो उसका नाइन हंड्रेड रुपीज़ में आता है। तो ये वाला भी अच्छा काम करता है, ये एरो कंपनी का है, अच्छा कंपनी का है, तो मैं ये भी यूज करता हूँ, अच्छा काम करता है ये। ये नया वाला डिस्क पैड है, आप लोग देख सकते हैं। और पुराना वाला उसके पुराना वाला ये है उसका, आप लोग देख सकते हैं। और इसका ऊपर एक कैप लगा रहता है, आप लोग को मैं दिखाऊंगा, ये निकाल रहा हूँ। देखिए पुराना वाला, उसके ऊपर एक मेटल का पेस्ट रह, लगा रहता है, प्लेट, मेटल का प्लेट एक लगा रहता है। तो उसको पुराना वाला को निकालेंगे और नया वाला में लगाएंगे। देखिए मैं लगा रहा हूँ, नया वाला में लगा देता हूँ। दो लगा रहता है तो दो दो को लगा देंगे हम लोग। ये देखिए आप लोग देख सकते हैं, इसको लगाना है जब भी आप खोल रहे हो तो, ये नहीं रहेगा तो कुछ प्रॉब्लम कर सकती है, कुछ इशू आ सकती है। तो मैं ये लगा दे रहा हूँ फिर से, ब्रेक के पकड़ने में कुछ प्रॉब्लम आ सकती है। तो देखिए मैं इस तरह से लगा रहा हूँ नया वाला, मैं जैसे लगा रहा हूँ आप भी इस प्रोसेस से लगा सकते हो दोस्तों। देखिए पहले ऐसे अंदर की तरफ मूव कर देना है, मैं जैसे कर रहा हूँ ऐसे हल्का सा पुश कर देना है। आप लोग पुश कर रहे हो तो उसके बाद पहले अंदर का ही लगाना है, उसके बाद इस साइड का लगाना है, राइट वाला। राइट वाला जब लगा रहे हो तो उसके अंदर एक स्प्रिंग टाइप का रहता है, एक प्लेट रहता है, तो उसको मैच करके लगाना है। देखिए मैं लगा लिया हूँ, जो कि पिस्टन साइड का लगाया हूँ। उसके बाद इसका पिन लगा लिया हूँ, आप लोग देख सकते हैं पिन जो एलन की स्पैनर से टाइट होता है, उसको लगा लेना है। इसका दो रहता है, ये फ्रंट का है और ये जो है नीचे का है, जो अंदर का है, आप लोग देख सकते हैं। उसका ये सामने दिखता है और एक अंदर रहता है, मैं जो लगा रहा हूँ आप लोग देख सकते हैं अंदर का है, तो वो ऐसे लगा लेना है, मैं जैसे लगा रहा हूँ दोस्तों। तो इस प्रोसेस से आप भी लगा सकते हो, जो कोई बाइक का आप कर, काम कर रहे हो तो इसी प्रोसेस से ही करिए।
देखिए अभी लग चुका है। और अप डाउन भी होना चाहिए, जो मूव करना चाहिए, मूव तो हो रहा है, मैं चेक कर लिया हूँ। तो उसके बाद इसको टाइट कर देते हैं फाइव एम एम एल की से। देखिए फुल टाइट हो चुका है, दोनों बोल्ट को टाइट कर लिया हूँ पिन को। और ब्रेक को देखिए एक मार पे काम कर रहा है। तो उसका लेवल अभी हम लोग रखेंगे, लेवल में रखेंगे, अभी थोड़ा सा डाउन में है तो इसको लेवल में रखेंगे। इसका एयर निकालना नहीं पड़ता, ऑटोमेटिकली बाहर एयर आ जाता है इसका ढक्कन खोल लेने से। देखिए ऑटोमेटिकली इसका एयर आ गया है, एयर निकालना नहीं पड़ता। तो मैं आप लोग को इसलिए बता दिया हूँ, एयर को आपको खोलना नहीं पड़ेगा, एयर स्क्रू जो रहता है उसको खोलना नहीं पड़ेगा, निकलना ही नहीं पड़ेगा उस वो तो इसी प्रोसेस से आप कर सकते हो। देखिए उसके बाद मैं टाइट कर दे रहा हूँ उसका स्क्रू ड्राइवर से। तो ये जो डब्बा रहता है आप लोग उसी से प्रोसेस से कर सकते हो। उसके बाद टेन एम एम का एक बोल्ट लगा रहता है, उसको भी टाइट कर देंगे अभी। आप लोग देख सकते हैं दोस्तों, इसी प्रोसेस से आप जो कोई बाइक का कर सकते हो। तो जो जगह में उसका ब्रेक ऑयल लगता है वही वाला डब्बा को आपको पहले रिमूव करना है, ताकि जो एयर रहता है पिस्टन को दबाओगे वो बाहर की तरफ एयर आ जाएगा। अभी ब्रेक लग रहा है, देखिए ब्रेक लगा के मैं आप लोग को दिखा रहा हूँ, ब्रेक भी काम कर रहा है, अच्छा से काम कर रहा है। इस प्रोसेस से आप लगा सकते हो दोस्तों। और वीडियो कैसा लगा आप लोग ज़रूर मुझे कमेंट करिए, और कुछ पूछना है तो आप लोग मुझे डायरेक्ट कॉल करके भी पूछ सकते हो। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को दोस्तों। अभी कंप्लीट हो चुका है दोस्तों, मैं आप लोग को दिखा दिया हूँ। ये देख सकते हैं डिस्क पैड लग चुका है, वर्जन टू में भी ये लगता है, जो रियर में डिस्क ब्रेक दे रखा है उसमें लग सकता है। तो इसी प्रोसेस से आप लगा सकते हो जो कोई भी बाइक का। और कुछ पूछना है तो मुझे कमेंट भी कर सकते हो। देखिए लोअर में था पहले, अभी ऊपर में है। ब्रेक ऑयल में टैप अप कर लिया हूँ दोस्तों। यहीं पे वीडियो को एंड करते हैं दोस्तों। Thank you for watching.